देखिए, तथागत पूरे विश्व के, भारत और पूरे विश्व विश्व में मिल के पांच लोगों ने धम्म क्रांति किया। सिद्धार्थ सम्यक संबुद्ध बुद्धा ने किया, उसके बाद सम्राट अशोका ने किया। और विदेशों के लिए सम्राट अशोका के जो बेटे थे महेंद्र और उनकी जो बेटी थी संघमित्रा, भिक्षु और भिक्षुणी सम्राट अशोका ने बनाकर सबसे पहले विदेशों में प्रचार करने के लिए श्रीलंका अशोक वाटिका में अनुराधापुर में जाकर प्रचार कराया और श्रीलंका से पूरे देश विदेश में ये बुद्धिज्म को फैलाने के लिए विदेशों में महेंद्र संघमित्रा का पूरा श्रेय जाता है। उसके बाद अगर बुद्ध, सम्राट अशोक, महेंद्र और संघमित्रा और उसके बाद नाम आता है बाबा साहब। यानी पूरे विश्व में ये विस्तार बुद्धिज्म को करने के लिए पांच लोगों का नाम आता है: तथागत बुद्ध, सम्राट अशोक, महेंद्र, संघमित्रा और बोधिसत्व डॉक्टर बी आर अंबेडकर, यानी बाबा साहब का श्रेय जाता है। यही पांच लोगों ने अभी तक धम्म क्रांति किया। और बाकी जितने हमारे भारत के हो, विश्व के हैं, जितने भिक्षु संघ हैं, अभी बुद्धिज्म में देश को चलाने के लिए चार स्तंभ होता है ना, न्यायपालिका होता है, कार्यपालिका होता है, विधायिका होता है और मीडिया होता है, यही चार होता है ना। मगर धर्म को चलाने के लिए, धर्म को विस्तार करने के लिए कितना खंभा है? चार ही है। देखिए बाबा साहब कितने बुद्धिमान ज्ञानी थे। देश को चलाने के लिए और धर्म को चलाने के लिए कितना चाहिए? चार ही है। चार क्या है हमारे धर्म में? चार खंभा है। एक भिक्षु संघ है, दूसरा भिक्षुणी संघ है, तीसरा उपासक संघ है और चौथा उपासिका संघ है। यही चार लोग मिलके धर्म का विस्तार हम लोग करेंगे। आज हमारे बीच सम्राट अशोक नहीं है, जो उपासक उपासिकाएं हैं वही सम्राट अशोक उनको मान लीजिए। और पुनः भिक्षु संघ और भिक्षुणी संघ, उपासक संघ और उपासिका संघ चाहेंगे तो पूरे भारत को हम बौद्धमय तो बना सकते हैं। हम लोग कोशिश करें, कोशिश करने वालों की कभी हार होती नहीं है। हम लोग को ऊंची उड़ान भरो, नई सोच रखो और बुराई की खत्मा करो। ने धम्म क्रांति किया, धम्म चक्र परिवर्तनाय किया था। कब किया था? सारनाथ में आषाढ़ पूर्णिमा से शुरुआत किया था पंचवर्गीय भिक्षु संघ के साथ। उसको कहा जाता है धम्म चक्र परिवर्तनाय दिवस। वो सिद्धार्थ Gautam Buddha ने ये जम्बूद्वीप भारतवर्ष से शुरुआत किया था। दूसरा धम्म क्रांति सबसे ज़्यादा अगर कोई करने वाले हैं तो महान सम्राट अशोक ने करने वाले थे। सम्राट अशोका ने पूरे जम्बूद्वीप भारतवर्ष में बुद्ध धर्म का विस्तार किया। और विस्तार करने के बाद सम्राट अशोका ने कलिंग युद्ध के बाद बुद्ध के शिक्षाओं को धम्म में जब आए तो चौरासी हज़ार बुद्ध विहारों का निर्माण कराए, चौरासी हज़ार स्तूप बनवाए और चौरासी हज़ार शिलालेख बनवाए और बौद्ध भिक्षुओं को संरक्षण के लिए बौद्ध भिक्षुओं को सर्वे भी किए, ताकि जितने नकली बौद्ध भिक्षु हैं उनको कम से कम सर्वे करके संघ को दूषित किया जा रहा है उसको बाहर निकालने का मतलब काम किए। पचास हज़ार से ज़्यादा नकली बौद्ध भिक्षु भी उस समय थे, तो उन लोगों को सम्राट अशोक ने निकालने का काम किया। और श्रावक संघ यानी बौद्ध धर्म का जो भिक्षु श्रावक संघ था, वैसा संघ का सर्वे करके सम्राट अशोक ने लाने का काम किया, यानी जम्बू द्वीप में पूरा भारतवर्ष में, ताकि भारत को बौद्धमय बनाया जाए। भारत तो बौद्धमय बन चुका था, मगर अंतिम जो राजा थे बौद्ध राजा, राजा विदरथ, विदरथ को पुष्यमित्र शुंग ने हत्या करके और बौद्ध भिक्षु को सर कटवा कर काट कर और सौ सोना मुद्राएं पुरस्कार दिया जा, जाता था। इस तरह का बौद्ध भिक्षु का कत्लेआम हो गया। सब बुद्ध विहार, जितना प्राचीन बुद्ध विहार था, सब बौद्ध भिक्षु नहीं रहे तो बुद्ध विहार खाली हो गया। वही बुद्ध विहार आज हिंदुओं का जितना पुराना मंदिर है, जितना तिरुपति बालाजी ले लीजिए, पंढरपुर ले लीजिए, जितना प्राचीन हिंदुओं का मंदिर है, वो सब कहीं ना कहीं बुद्ध विहार ही है। ये तात्विक विभाग से खोज करके आपको इसका प्रमाण ले सकते हैं। जितना देवी है वो बुद्ध का ही मूर्ति को देवी बनाया गया है और बौद्ध धर्म शुंग काल में खत्म कर दिया गया। और अगर बाबा साहब नहीं होते, चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन में बाबा साहब ने जो नागपुर में धम्म क्रांति किया था, पाँच लाख लोगों के साथ जो धम्म दीक्षा लिया और बाईस प्रतिज्ञा दिया, ये भारत में पुनः ये विस्तार भारत में भारत बौद्धमय की तरफ जा रहा है। अभी भंते विमल कीर्ति जी ने चौबीस अक्टूबर को दो हज़ार ये तेईस में ये आपको चौबीस हज़ार धम्म दीक्षा बक्सर, कणसर बक्सर बिहार में हमने अभी सबसे बड़ा धम्म दीक्षा का ये हमने क्रांति किया। धम्म दीक्षा के लोगों ने S C S T O B C minority के लोगों ने धम्म दीक्षा को लिया। इस तरह धम्म दीक्षा का जो सिलसिला है हर गांव में, जिले में, पूरे राज्य में ये चलता रहना चाहिए। यानी बाबा साहब का सपना दो, अभी तक बाबा साहब ने कोई सपना लिखित में अधूरा नहीं छोड़ा, बाबा साहब ने सब सपना पूरा कर दिया है। अभी लिखित में दो सपना अधूरा है बाबा साहब का। एक सपना व्यवहार में यही है, इस देश में पुनः भारत को बौद्धमय बनाओ, और दूसरा सपना है बाबा साहब का, इस देश का शासनकर्ता जमात बनो। जिस दिन हमारे भारतवर्ष के लोग S C S T O B C minority के लोग बौद्ध बन जाएंगे, उसी दिन पार्लियामेंट के जो चाबी है ना, यानी P M C M D M राष्ट्रपति सब हमारे बहुजन के लोग होंगे, तब बाबा साहब का सपना हम समझेंगे ये साकार हो जाएगा। यानी भारत बौद्धमय होके इस देश का शासन करता हमारे लोग जवाब मतलब जमात बन जाएंगे। हम आप लोगों को S C S T O B C Bahujan Samaj के जितने संगठन हैं, जितने अलग अलग संगठन काम कर रहा है, उन लोगों से भंते जी नम्र निवेदन करते हैं, अपील करते हैं, आपसी मतभेद को भूलकर आप लोग एक जगह सब बहुजन समाज के जितने संगठन एक जगह आओ और दो हज़ार चौबीस में दो हज़ार चौबीस में धम्म क्रांति के साथ साथ राजनीतिक क्रांति एक जगह आकर कीजिए। हम समझेंगे दो हज़ार चौबीस में बहुजनों का सरकार बन सकता है। एक ही विकल्प है, ईवीएम का सब लोग मिलकर विरोध कीजिए और नहीं करते हैं तो सब लोग एक तरफा बहुजन समाज के जितने संगठन हैं एक तरफा एक जगह वोटिंग कीजिए। हम समझेंगे ये हम लोग को सफलता मिलेगा। हम लोग को कोशिश करना चाहिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, मझधार के डर से नैया कभी पार नहीं होती। अलग अलग डफली बजाना आप लोग बंद कीजिए। हम लोगों को समता मूलक समाज बनाने के लिए जितने बहुजन समाज के लोग हैं सबको एक जगह आना पड़ेगा। इन्हीं चंद शब्दों के साथ अपने धम्म देशना को समाप्त करते हैं। नमो बुद्धाय, जय भीम, साधुवाद, भवतु सब मंगलम।